नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा LOD. LOD मतलब लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट। ये वाला शब्द आप जनरली सुनते हो HOME LOAN या LAP, loan against property वाले मैटर में, जहां पर कि आप अपने प्रॉपर्टी के दस्तावेज बैंक या एन बी एफ सी में जमा करते हो, तो वहां से आपको लेटर मिलता है LOD, list of document. देखिए, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट में आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड Documents होते हैं, उसमें कुछ भी हो सकता है, power of attorney, loan agreement, sales deed, title deeds, कुछ परमिशंस जो आपने ली हो नगर निगम वगैरह से, या रिसिप्ट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें लिस्ट ऑफ Documents के पार्ट में आती है। जब भी आप कोई HOME LOAN या LOAN AGAINST PROPERTY लेते हो तो बैंक जब आपसे आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेता है तो वो आपको एक रिसीविंग देता है। जब आप बैंक से लोन लेते हो, HOME LOAN या LOAN AGAINST PROPERTY, तो बैंक आपको एक लेटर इश्यू करता है LOD वाला, जिसके अंदर ये साफ साफ लिखा रहता है कि आपने बैंक के अंदर कौन कौन से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा करे हैं। और ये लेटर आपको हमेशा संभाल के रखना होता है, क्योंकि इस लेटर की ज़रूरत आपको बाद में पड़ती है। जनरली LOD की ज़रूरत पड़ती है अगर आप अपना HOME LOAN एक बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र करा रहे हैं जब ज़रूरत पड़ती है, या कोई भी मैटर हो प्रॉपर्टी से रिलेटेड कि आप किसी को कोई प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे हैं तो वो जो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट देखना चाहेगा, या फिर आप जब लोन क्लोज़ करा देते हैं और लोन क्लोज़ कराने के बाद तब आप बैंक में जाते हैं अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेने, तो आपको LOD की ज़रूरत पड़ती है कि आप ये देखना चाहते हैं कि आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट बैंक में जमा करे थे, अब बैंक उनको पूरा वापस कर रहा है या नहीं कर रहा। फ्रेंड्स, हम pan India personal loan, business loan और HOME LOAN प्रोवाइड करते हैं। अगर आप अपने किसी भी फ्रेंड्स या रिलेटिव की फाइल हमें रेफ़र करेंगे, हम आपको दो परसेंट तक का कमीशन देते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप ऊपर दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे हमसे संपर्क कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि four loan foreclose closure letter क्या होता है, वो देखने के लिए आप ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। धन्यवाद।